चलिए बाबा आज की क्लास शुरू करते हैं। आज हम करने वाले हैं चैप्टर ऑफ रिटर्न्स। जल्दी जल्दी एक क्विक लिंकिंग ले लेते हैं, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। हमने सीखना चालू किया था गुड्स और सर्विसेज से। गुड्स और सर्विस अगर सप्लाई किया तो सर सप्लाई या तो हो सकता है इंटरस्टेट सप्लाई या सप्लाई हो सकता है इंट्रास्टेट सप्लाई। इंटरस्टेट सप्लाई होगा तो चार्ज हो जाएगा आईजीएसटी, इंट्रास्टेट सप्लाई होगा तो चार्ज होगा सीजीएसटी। एक बार जीएसटी लेवी हो गया तो सर जीएसटी लेवी होने के बाद GST has to be collected and paid by a taxable person. आप कलेक्ट करोगे और गवर्नमेंट को दे दोगे। सर जब कलेक्शन एंड पेमेंट करोगे तो आता है कि सर कैलकुलेट कैसे करोगे, GST is equal to value of supply into rate of tax. एक बार वैल्यू अगर आपको मालूम चल गया तो उसके बाद आप यूज करोगे, आप इशू कर दोगे tax invoice, credit note, debit note and delivery challan. Yes sir. अब उसके बाद बोला गया है कि सर आप मेंटेन कीजिए अपना अकाउंट्स एंड रिकॉर्ड्स और गुड्स भेज दीजिए फ्रंट पार्टी को with the help of e way bill. Yes sir, यहां तक क्लियर था। उसके बाद इन्होंने बोला कि आपका लायबिलिटी आ जाएगा। लायबिलिटी आता है at the time of supply. एक बार लायबिलिटी आया, समझ लीजिए लायबिलिटी था थाउजेंड रुपीज का, आप यूज करोगे input tax credit. For an example पांच सौ रुपए का क्रेडिट था आपके पास, रिमेनिंग पांच सौ रुपए का पेमेंट कर दोगे by using your cash ledger. Sir payment of taxes पांच सौ रुपए का रिमेनिंग का पेमेंट कर दिया। उसके बाद गवर्नमेंट बोलता है रमेश कितना आपका लायबिलिटी था, कितना आपने क्रेडिट यूज किया, कितना आपने रिमेनिंग पेमेंट किया, ये जो सारा डिटेल्स है ना कि आपका आउटवर्ड सप्लाई कितना था, आउटपुट टैक्स लायबिलिटी कितना था, इनवर्ड सप्लाई पे कितना इनपुट टैक्स क्रेडिट था, ये सारा डिटेल्स आप हमें फोन करके मत दीजिए। गवर्नमेंट ने क्या किया, एक फॉर्मेट बना दिया, बोला इस फॉर्मेट में आप ये सारा डिटेल डाल दीजिए और उस फॉर्मेट को हम बोलते हैं रिटर्न्स। मतलब जितना आपका आउटवर्ड सप्लाई का टैक्स हुआ, इनपुट टैक्स क्रेडिट हुआ, कितना आपने कैश में पेमेंट किया, सारा डिटेल्स आपको एक फॉर्मेट में गवर्नमेंट को बताना पड़ता है। उस फॉर्मेट को हम बोलते हैं रिटर्न्स। चलिए बाबा आ जाइए चैप्टर ऑफ रिटर्न्स में। यहां आज हम शुरू करेंगे रिटर्न्स का चैप्टर। जब हम रिटर्न्स का चैप्टर पढ़ेंगे तो सेक्शन नंबर 37 आएगा, आउटवर्ड सप्लाईज का डिटेल्स के बारे में बोलता है। सेक्शन नंबर 38 आएगा, इनवर्ड सप्लाईज का डिटेल्स फर्निश करने के बारे में बोलता है। सेक्शन नंबर 39 आएगा, मंथली रिटर्न के बारे में बोलेगा। सेक्शन नंबर 40 आएगा, फर्स्ट फर्स्ट रिटर्न के बारे में बोलेगा। सेक्शन नंबर 41 आएगा जो बात करेगा सर प्रोविजनल आईटीसी के बारे में। 42 एंड 43 आपको एप्लीकेबल ही नहीं है। उसके बाद हम पढ़ेंगे सेक्शन नंबर 44। सेक्शन नंबर 44 बात करता है एनुअल रिटर्न के बारे में। उसके बाद आएगा सेक्शन नंबर 45 जो बात करता है सर Final return, bye bye return के बारे में। उसके बाद आता है 46। 46 किसके बारे में बात करता है? 46 इफ आई एम नॉट रॉन्ग तो बात करता है सर लेट फी वगैरह के बारे में। लेट फी वगैरह के बारे में सेक्शन नंबर 46 बात करेगा। यस सर, 46 नहीं, 46 बात करता है कि अगर आपने रिटर्न सबमिट नहीं किया, 46 बात करता है अगर आपने रिटर्न सबमिट नहीं किया तो आपको एक नोटिस दिया जाएगा, उसके बारे में 46 बोलता है। 47 लेट फी वगैरह के बारे में बोलता है। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, शुरू करेंगे रिटर्न्स का चैप्टर। आ जाइए चार्ट पे, रिटर्न्स के चार्ट पे आ जाइए। ठीक है सर, रिटर्न्स सर कैसा चैप्टर है ये? यूं तो ये बी ग्रेडेड चैप्टर है, लेकिन मैं इस बार इसको बी प्लस या ए भी बोल सकता हूं। क्यों सर? क्योंकि दो जगह छोटे छोटे अमेंडमेंट है, annual return related and late fee related, तो इससे एक छोटा सा क्वेश्चन तो आना ही है। आप इसको बी ग्रेडेड चैप्टर मानिए, बी प्लस ग्रेडेड मानिए, दो से चार मार्क का क्वेश्चन, चार मार्क तो मेरे हिसाब से आ जाना चाहिए, इस बार पूछना ही चाहिए। ठीक है सर, प्लस समझ लीजिए एक दो मार्क का एक एमसीक्यू पूछ लिया तो आपको पढ़ के ही जाना है ये चैप्टर को। ठीक है सर, शुरू करते हैं। कैसे शुरू होता है रिटर्न्स का चैप्टर? पहले आप स्टार्ट करोगे बिजनेस, आपने एक बिजनेस स्टार्ट कर दिया, ठीक है सर। उसके बाद आप लायबल हो गए, लायबल फॉर रजिस्ट्रेशन। एक पर्सन लायबल फॉर रजिस्ट्रेशन कब होता है? अंडर सेक्शन नंबर 22 होता है या सेक्शन नंबर 24 होता है। यस सर, ये हमें याद है। समझ लीजिए 15 जनवरी को आप लायबल हो गए, तो विद इन वन मंथ आपको अप्लाई करना पड़ता है। विद इन वन मंथ मतलब विद इन 30 डेज आपको अप्लाई करना पड़ता है। आपने अप्लाई किया फॉर रजिस्ट्रेशन सर फर्स्ट फरवरी को, मतलब विद इन वन मंथ आपने अप्लाई कर दिया, यहां आपको रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट ग्रांट हो गया। याद रखिएगा ये जो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है, क्योंकि आपने एक महीने में अप्लाई कर दिया था, विद इन थर्टी डेज आपने अप्लाई कर दिया था, थर्टी डेज विद इन थर्टी डेज आपने अप्लाई कर दिया था और आपको रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट ग्रांट हो गया है। रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट को वैलिड माना जाएगा from the day you become liable. Yes sir, अब यहां से लेके यहां तक जो भी सप्लाई किया है उन सप्लाईज के लिए आप इशू करोगे revise tax invoice within the next one month. Yes sir, ये सारे जो सप्लाईज हैं इनके लिए मैं रिवाइज टैक्स इनवॉइस इशू करूंगा। और इन्होंने बोला है जो भी आप रिवाइज टैक्स इनवॉइस इशू करो उनको आपको डिस्क्लोज करना है एक रिटर्न में, जिसको बोलते हैं फर्स्ट रिटर्न। फर्स्ट रिटर्न का कॉन्सेप्ट यूं तो अंडर सेक्शन नंबर 40 आता है, लेकिन प्रैक्टिकली देखा जाए तो ऐसा कोई फर्स्ट रिटर्न नाम का रिटर्न उन्होंने इंट्रोड्यूस ही नहीं किया। एंड हेंस ये जो फर्स्ट रिटर्न है ये बेसिकली आपका जो पहला पहला रिटर्न जाता है after you become registered person, आपका जो पहला पहला रिटर्न जाएगा उसको ही हम फर्स्ट रिटर्न इधर बोल देते हैं। तो ये जो रिवाइज टैक्स इनवॉइसेस सारे हैं इनका डिटेल्स आपको फर्स्ट रिटर्न में डिस्क्लोज कर देना है। ठीक है सर, फर्स्ट रिटर्न किसके लिए लगता है? For all the invoice between the date you are a taxable person.
से लेके जब तक आप एक रजिस्टर्ड पर्सन बन गए तब तक का जितना इनवॉइसेस था सारा के लिए आप रिवाइज टैक्स इनवॉइस इश्यू कीजिए और उसको दिखा दीजिए in your first first return. ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। अब जब आप आगे बढ़ोगे तो आएगा रेगुलर रिटर्न्स। क्या होता है रेगुलर रिटर्न्स और मंथली रिटर्न जो होते हैं। मंथली रिटर्न एक होता है सेक्शन नंबर 37 में GSTR 1, your outward supplies का डिटेल, जो जो आपने सेल्स किए हैं आउटवर्ड सप्लाईज का डिटेल आपको डिस्क्लोज करना पड़ता है। सर GSTR 2 इनवर्ड सप्लाईज का डिटेल जो बेसिकली सेक्शन नंबर 38 में आता है, लेकिन इनवर्ड सप्लाईज के लिए जो GSTR 2 है वो फिलहाल जा नहीं रहा है। ठीक है सर, उसके बाद आता है section number 38 monthly return. Sir GSTR 3B normal person के लिए, GSTR 4 कॉम्पोजिशन डीलर के लिए, GSTR 5 NRTP वगैरह के लिए GSTR 5 लगता है। ठीक है सर, ये सारे मंथली रिटर्न होंगे। अब सुनिए, आप हर महीना लगाओगे GSTR 1, GSTR 3B, sir GSTR 1, GSTR 3B, GSTR 1, GSTR 3B। ठीक है सर, ये जो मंथली रिटर्न था कॉम्पोजिशन डीलर के लिए, इसको एनुअल कर दिया गया है, थर्टीएथ अप्रैल को फाइल करता है एनुअली। ठीक है सर, ध्यान रखिएगा। ठीक है सर, ये पॉइंट क्लियर है। अब आप मंथली रिटर्न फाइल किए गए किए गए, पूरा साल के लिए अपने मंथली रिटर्न फाइल किया, एक बार एक साल खत्म हो गया, फॉर एन एग्जाम्पल 1920 एक साल था, पूरे साल के लिए आपने जो मंथली रिटर्न था वो फाइल किया। अब ये पूरे साल के लिए गवर्नमेंट बोलता है आपको एक फाइल करना पड़ेगा एनुअल रिटर्न। एक बार साल खत्म हो गया, उसके बाद जो थर्टी फर्स्ट दिसंबर आता है वो ड्यू डेट होता है। बाय दैट ड्यू डेट आपको एनुअल रिटर्न फाइल करना है। एनुअल रिटर्न जाता है GSTR 9 में, 9A में कॉम्पोजिशन डीलर के लिए, और एनुअल स्टेटमेंट 9B में TCS कलेक्टर्स लगाते हैं। ठीक है सर, याद रहेगा। अब सुनिए, अब इधर एक अमेंडमेंट है। सर क्या अमेंडमेंट है? एनुअल रिटर्न का जो सेक्शन होता था, एनुअल रिटर्न का जो सेक्शन होता है वो है section number 40 read with rule number 80। Rule number 80 भी बात करता है एनुअल रिटर्न के बारे में ही। इन दोनों सेक्शंस को, इस सेक्शन को सेक्शन नंबर 40 और रूल नंबर 80 को सब्स्टिट्यूट करके नया रूल डाल दिया गया है और सेक्शन को सब्स्टिट्यूट करके नया सेक्शन डाल दिया गया है। लेकिन उसका क्रक्स क्या है मैं आपको बोल देता हूं, सुन लीजिए। अगर आपको याद होगा, मैं आपको दिखाता हूं अपने अमेंडमेंट बुकलेट से। आ जाइए अमेंडमेंट बुकलेट में। आपको, आप अगर अमेंडमेंट बुकलेट में आओगे तो अमेंडमेंट बुकलेट में in your chapter of returns, in your chapter of returns अगर आपको याद होगा तो सर 2017-18 पहले क्या होता था, 2017-18, 18-19, 19-20 गवर्नमेंट ने बोला था अगर आपका, अगर आप एक रजिस्टर्ड पर्सन हो, पहला बात रजिस्टर्ड पर्सन को एनुअल रिटर्न लगाना पड़ता है। ठीक है सर, लेकिन फिर अगर आपको याद होगा गवर्नमेंट ने 17 18, 18 19, 19 20 में गवर्नमेंट ने बोला अप टू 2 करोड़ रुपीस अगर आपका एग्रीगेट टर्नओवर है तो आपके लिए एनुअल रिटर्न ऑप्शनल कर दिया गया था। यस सर, ये पॉइंट क्लियर है। और GST audit by chartered accountant और कॉस्ट अकाउंटेंट करा के आपको एक GSTR 9C में, GSTR 9C में एक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट फर्निश करना पड़ता था। ठीक है सर, अब सुनिए, अगर आपका टर्नओवर 2 करोड़ टू 5 करोड़ है तो एनुअल रिटर्न तो मैंडेटरी था, बट ये जो ऑडिट था रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट, वो गवर्नमेंट ने बोला था आपको फर्निश करने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आपका टर्नओवर ग्रेटर देन 5 करोड़ है तो सर एनुअल रिटर्न भी मैंडेटरी है and audit by chartered accountant करा के जीएसटीआर 9C सबमिट करना भी इंपॉर्टेंट था, मतलब मैंडेटरी था। अब सुनिए, ये सेम चीज ही अभी क्या किया इन्होंने, क्योंकि जीएसटी ऑडिट डिलीट कर दिया गया है, चार्टर्ड अकाउंटेंट और कॉस्ट अकाउंटेंट के थ्रू जो ऑडिट होना था उसको डिलीट कर दिया गया है। अब आ गया है सेल्फ सर्टिफाइड रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट। तो अब गवर्नमेंट ने बोला फॉर द ईयर 2021 अगर आपका टर्नओवर अप टू 2 करोड़ है तो एनुअल रिटर्न तो आपको लगाना ही नहीं है, ठीक है सर, और रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट भी नहीं देना है। अगर आपका turnover greater than 2 crore up to 5 crore है तो एनुअल रिटर्न तो लगेगा ही, रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट आपको नहीं देना है। सर अगर मेरा टर्नओवर ग्रेटर देन 5 करोड़ है तो एनुअल रिटर्न भी लगेगा, सेल्फ सर्टिफाइड रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट भी लगेगा। याद रखिएगा सेम रहा सब कुछ, बस यहां पे इंस्टीड ऑफ रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट जो basically instead of GST audit बोल दिया गया है, आपको सेल्फ सर्टिफाइड रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट देना है। यस सर, पॉइंट क्लियर है, ये मैंने यहां पे चार्ट में भी लिख दिया है, देख लीजिए। सर एनुअल रिटर्न लगाना है, लेकिन सेल्फ सर्टिफाइड रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट अगर aggregate turnover greater than 5 crore. Annual return भी किनको लगाना है, जिनका turnover greater than 2 crore up to 5 crore, up to 5 crore and above है, ठीक है सर। और सेल्फ सर्टिफाइड रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट अगर aggregate turnover greater than 5 crore हो गया। फॉर फाइनेंशियल ईयर 17 18, 18 19, 19 20 क्या था, मैंने आपको बता दिया था कि एनुअल रिटर्न को ऑप्शनल कर दिया था अगर आपका turnover up to 2 crore rupees है। Greater than 2 crore, greater than 5 crore annual return तो लग ही रहा था। ग्रेटर देन 5 करोड़ के लिए जीएसटी ऑडिट था पहले, अब सेल्फ सर्टिफाइड रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट आ गया है। For 21 22 registered person with aggregate to up to 2 crore exempted from filing annual return, ठीक है सर। और मैंने आपको ऑलरेडी बोल दिया है अगर आप ग्रेटर देन 2 करोड़ है तो सर एनुअल रिटर्न तो लगेगा, और ग्रेटर देन 5 करोड़ है तो सेल्फ सर्टिफाइड रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट भी लगेगा। यही अमेंडमेंट है जो आपके rule number 80 read with section number 44 का समरी है, ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है, हम ध्यान रखेंगे, ध्यान रखिएगा, पूछ सकते हैं एग्जाम में। ये एक पॉइंट है, ये पहले भी था अभी भी है। ये क्या बोल रहा है कि सर ये जो सेल्फ सर्टिफाइड रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट की बात कर रहे हैं ये सेक्शन नॉट एप्लीकेबल। सुन लीजिए, यहाँ पे अगर आप आओगे अमेंडमेंट में तो यहीं देख लीजिए, यहीं इन्होंने डाल दिया है इसको। हाँ ये देखिए sir, provided that nothing contained in this section, मतलब ये जो एनुअल रिटर्न है shall apply to any department of central government, state government or local authority whose books of account are subject to audit by controller and auditor general or auditor appointed for audit of accounts of the local authority under any law for the time being in force. तो ये क्या बोल रहे हैं, अगर कोई गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है जिसका सी एंड एजी का ऑडिट हो रहा है, सी एंड एजी ऑडिट कर रहा है, या सर उसका audit by auditor appointed under their law किया जा रहा है, तो उस केस में एनुअल रिटर्न वाला सेक्शन उनको एप्लीकेबल ही नहीं है। ठीक है सर, ये पॉइंट क्लियर है, ये सेम पॉइंट मैंने यहीं बोल दिया है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आपने एनुअल रिटर्न फर्निश किया, फिर नेक्स्ट ईयर आया, मंथली रिटर्न लगाया, एनुअल रिटर्न लगाए, मंथली रिटर्न लगाए, एनुअल रिटर्न लगाए, आप परेशान हो गए, आपने बोला सर अब मेरे को बिजनेस डिसकंटिन्यू करना है, आपने बिजनेस डिसकंटिन्यू कर दिया और रजिस्ट्रेशन कैंसिलेशन के लिए अप्लाई कर दिया। तो इन्होंने बोला कि जब रजिस्ट्रेशन कैंसिलेशन का प्रोसीडिंग चल रहा होगा till the date of cancellation या डेट ऑफ कैंसिलेशन ऑर्डर, जो भी whichever is later basically, sir आपको क्या किया जाएगा, आपका रजिस्ट्रेशन सस्पेंड कर दिया जाता है। ठीक है सर, डेट ऑफ कैंसिलेशन और date of cancellation order, order आज आया लेकिन कैंसिलेशन ऑफ रजिस्ट्रेशन यहां से हो रहा है, तो यहां तक बेसिकली आपका रजिस्ट्रेशन सस्पेंडेड रहेगा। आपको अगर याद होगा रजिस्ट्रेशन सस्पेंशन का रूल होता है रूल नंबर 21 ए, जो मैंने आपको रजिस्ट्रेशन चैप्टर में पढ़ाया था। यस सर, यहां कैंसिलेशन प्रोसीडिंग चल रहा है और रजिस्ट्रेशन आपका सस्पेंड हो गया है। अब एक बार कैंसिलेशन ऑर्डर आ गया तो सर डेट ऑफ कैंसिलेशन और कैंसिलेशन ऑर्डर से विद इन थ्री मंथ आपको फर्निश करना पड़ेगा। सेक्शन नंबर 45 बोलता है जीएसटीआर 10 में final return. Yes sir, point clear है। सुन लीजिए बाबा, मैंने आपको अभी तक क्या पढ़ाया, मैंने बोला एक सप्लायर ने बिजनेस स्टार्ट किया, लायबल फॉर रजिस्ट्रेशन हुआ, लायबल फॉर रजिस्ट्रेशन हुआ, थर्टी डेज में अप्लाई किया, रजिस्ट्रेशन ग्रांट हो गया। तो इस दौरान जो भी सप्लाई किया था उस सप्लाई के लिए रिवाइज टैक्स इनवॉइस इशू करेगा और पहले पहले रिटर्न में डिस्क्लोज कर देगा। उसके बाद आएगा उसका मंथली रिटर्न, मंथली रिटर्न हर महीना फाइल करते रहेगा। उसके बाद एनुअल एनुअल रिटर्न आता है, ईयर एंड पे एनुअल रिटर्न मैंने आपको बता दिया। उसके बाद अगर एक पर्सन डिसकंटिन्यू कर देता है बिजनेस, जैसे ही उसका डेट ऑफ कैंसिलेशन या कैंसिलेशन ऑर्डर आ जाता है, which ever is later basically, उस दिन से आपको अप्लाई करना पड़ेगा, विद इन थ्री मंथ्स आपको फाइल करना पड़ेगा bye bye return which is known as the final return, और ये फाइल होता है जीएसटीआर 10 में। ठीक है सर, पहला अमेंडमेंट आपने बता दिया। पहला अमेंडमेंट यही है बाबा, एनुअल रिटर्न रिलेटेड, जो मैंने आपको समरी भी बता दिया है। अगर आपको समरी फिर भी ये चाहिए अगर आपको डॉक्यूमेंट, तो आई थिंक अगर आपको ये अमेंडमेंट बुकलेट डाउनलोड करना है तो आप क्या कर सकते हो, आप जाइए ramesh soni डॉट कॉम में और उधर जाइए फ्री रिसोर्सेज में। फ्री रिसोर्सेज में जाओगे तो उधर ca final May 22 folder रहेगा, मई 22 फोल्डर से आप ये डाउनलोड कर लेना। अमेंडमेंट बुकलेट है, उसके साथ मैंने क्रक्स भी डाउन में लिख दिए हैं तो आपको इजी हो जाएगा। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आ जाइए। अब सुनिए, अब उसके बाद उसके अलावा ये जो बीच का पोर्शन है ये एक बार छोड़ दीजिएगा, मैं जो बोल रहा हूं वो देखिए। एनआरटीपी रिलेटेड रिटर्न्स का बात किया, एनआरटीपी जीएसटीआर 5 सबमिट करता है। सर कितने दिन में एनआरटीपी जीएसटीआर 5 सबमिट करेगा? Within 20 days after the end of the month. मतलब अगर एनआरटीपी है, उसने रजिस्ट्रेशन लिया एक महीने के लिए, तो एक बार महीना खत्म हो गया उसके 20 दिन के अंदर, समझ लीजिए उसने सिर्फ 15 दिन के लिए रजिस्ट्रेशन लिया था, तो लास्ट डे जब रजिस्ट्रेशन खत्म हो रहा है उसके 7 दिन के बाद, उसके 7 दिनों में उसको सबमिट करना पड़ेगा अपना जीएसटीआर 5, यही बोला है, और within 7 days after the last day of the validity. 7 दिन खत्म, समझ लीजिए 15 दिन का रजिस्ट्रेशन दिया था एनआरटीपी को, 15 दिन खत्म हो गए, उसके बाद 7 दिन में उनको जीएसटीआर 5 सबमिट करना पड़ेगा। समझ लीजिए एक महीने के लिए रजिस्ट्रेशन दिया है तो जैसे ही महीना खत्म हो गया उसके बाद within by twentieth whichever is earlier, और इनका एनुअल रिटर्न कोई एप्लीकेबल नहीं होता है। ओआईडीआर क्या सबमिट करेगा? जीएसटीआर 5 कब तक सबमिट करेगा? By twentieth day of the month succeeding the calendar month, और इनके लिए भी एनुअल रिटर्न नहीं है, एनुअल रिटर्न को एग्जाम किया गया है। आईएसडी के लिए जीएसटीआर 6 लगता है after tenth of the succeeding month and before thirteenth of the next month. Sir tenth to thirteenth, ठीक है सर, और इनका एनुअल रिटर्न नहीं होता। उसके बाद TDS deductor GSTR 7 monthly return जिसको लगाएगा वो tenth of the next month तक, एनुअल रिटर्न कोई जीएसटी टीडीएस डिडक्टर का नहीं होता है। टीसीएस कलेक्टर के लिए बोला है जीएसटीआर 8, मंथली स्टेटमेंट बोलते हैं इनको, और मंथली स्टेटमेंट बोलते हैं जीएसटीआर 8 को, और इसको फाइल करना है नेक्स्ट मंथ के 10 तक। और एनुअल स्टेटमेंट, एनुअल रिटर्न नहीं, इसको एनुअल स्टेटमेंट बोला जाता है। एनुअल स्टेटमेंट जीएसटीआर 9B फाइल करता है। कौन फाइल करता है? टीसीएस कलेक्टर। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। यहां मैंने आपको फर्स्ट रिटर्न, आउटवर्ड सप्लाई का जीएसटीआर 1, मंथली रिटर्न, सारा रिटर्न वगैरह बता दिया है। अब आ जाइए नीचे, लेट फी सुन लीजिए। पहला बात कि लेट फी क्या होता है sir? Late fee under section number 47 लगाया जाता है। लेट फी बोला गया था कि अगर आप एक रिटर्न लेट लगाओगे तो 100 रुपए लेट फी लगेंगे per day under CGST act up to a maximum 5000 rupees, and 100 रुपए लगेंगे per day under SGST up to a maximum 5000। ये लेट फी का ओरिजिनल लेट फी था, ठीक है सर, ये ओरिजिनल लेट फी था। उसके बाद इन्होंने क्या किया, जो लेट फी था मंथली रिटर्न का 100 rupees per day up to a maximum 5000 under CGST, same amount under SGST भी लगाया जाता था, ठीक है सर। उसके बाद एनुअल रिटर्न अगर आप नहीं फाइल करोगे टाइम पे तो एनुअल रिटर्न के लिए rupees 100 per day up to a maximum 0.25% of the turnover in state और यूनियन टेरिटरी। अब सुनिए, अब गवर्नमेंट ने देखा कि ये लेट फी वगैरह जो है बहुत ज्यादा है, इसलिए मंथली रिटर्न का जो लेट फी था with respect to GSTR 1, GSTR 3B, GSTR 4, 5 and 6, government ने इसको लेट फी को रिड्यूस करते हुए क्या किया था, यहां पे गवर्नमेंट ने 100 रुपीज पर डे की जगह 25 रुपीज 25 रुपीज कर दिया था। अगर आपका नील रिटर्न नहीं है तो जीएसटीआर 1, जीएसटीआर 3B, जीएसटीआर 4, 5 और 6 के लिए गवर्नमेंट ने क्या किया, 25 रुपीज कर दिया था। फिर गवर्नमेंट ने बोला अगर आप नील रिटर्न लगा रहे हो तो सिर्फ 10 रुपए ही लिए जाएंगे, 25 भी नहीं लिए जाएंगे। तो बेसिकली नील रिटर्न के लिए लेट फी हो गया 10 rupees per day up to a maximum 5000, and अगर आपका नील रिटर्न नहीं है 25 rupees up to a maximum 5000 rupees आ रहा था। अब गवर्नमेंट को लोगों ने बोला सर ये जो मैक्सिमम है ना इसको भी थोड़ा रिड्यूस कर दीजिए, एंड हेंस गवर्नमेंट ने क्या किया, गवर्नमेंट ने लेट फी रेशनलाइजेशन कर दिया। बेसिकली गवर्नमेंट ने जो लेट फी था उसको रिड्यूस कर दिया और गवर्नमेंट ने बोला अगर आप एक रजिस्टर्ड पर्सन हो जिसका नील रिटर्न है या आप टैक्स पेएबल जीएसटीआर थ्री बी में है तो आपका मेनली सर जो मैक्सिमम होगा वो two fifty rupees, two fifty rupees under CGST and two fifty under SGST. IGST act में वो फाइव हंड्रेड रुपीज हो गया। अगर आप registered person other than one है, मतलब ये क्या बोल रहे हैं, इसका मैंने एक समरी बनाया है जो आप देख लीजिएगा। आप एक काम कीजिएगा, ये जो पोर्शन है ये पोर्शन के लिए एक समरी चार्ट मैंने बना दिया है ताकि आपको कोई कंफ्यूजन नहीं रहे। वन मिनट मैं आपको दिखा देता हूं, ये रहा, देख लीजिए। पहले लेट फी था rupees hundred per day up to a maximum of five thousand, उसको रिड्यूस किया गया था नील रिटर्न के लिए दस रुपए और सर ट्वेंटी फाइव रुपीज अगर अदर देन नील रिटर्न है। अब सुनिए, जीएसटी अगर नॉर्मल रजिस्टर्ड पर्सन है नील रिटर्न फाइल कर रहा है, सुन लीजिए, नील रिटर्न जीएसटीआर वन और जीएसटीआर थ्री बी नील रिटर्न के लिए दस रुपए पर डे लगेंगे, लेकिन ये सीजीएसटी एक्ट लिखा है मैक्सिमम टू फिफ्टी हो गया है, टू फिफ्टी रुपीज मैक्सिमम लगेगा। ठीक है सर, अगर आप नॉर्मल पर्सन हो अदर देन नील रिटर्न लगा रहे हो, नील रिटर्न नहीं है और आपका टर्नओवर प्रीसीडिंग फाइनेंशियल में अप टू वन पॉइंट फाइव करोड़ था, तो जीएसटीआर वन या जीएसटीआर थ्री बी जो भी फाइल कर रहे हो other than nil, nil return नहीं है, तो ट्वेंटी फाइव रुपीज पर डे लगेगा। मैक्सिमम फाइव थाउजेंड था, इसको रिड्यूस करके thousand rupees under CGST, thousand under SGST कर दिया है। ठीक है sir, normal registered person other than nil return, aggregate turnover greater than one point five up to five crore in the preceding financial year था। सर जीएसटीआर वन और जीएसटीआर थ्री बी दोनों के लिए twenty five rupees per day up to a maximum twenty five hundred कर दिया है, फाइव थाउजेंड से रिड्यूस करके ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। ठीक है sir, normal registered person other than nil, aggregate turnover अगर ग्रेटर देन फाइव करोड़ है, अगर ग्रेटर देन, सर पीडीएफ नहीं दिख रही पूरी, अरे बेटा पूरी नहीं दिख रही है, एक सेकंड रुकिए, वन मिनट, अब दिख रही है, अब दिखना चाहिए। ठीक है सर, अब दिख रहा है, देख लीजिए एक बार, अब दिख रहा होगा, यस सर दिख रहा है। ठीक है, आ जाइए। अब अगर रजिस्टर्ड पर्सन है जिसका aggregate turnover greater than five crore rupees है, बाबा अगर आपको एक पीडीएफ चाहिए तो आप ramesh soni डॉट कॉम में जाइए, ramesh soni dot com free resource में मई ट्वेंटी टू फोल्डर में लेट फी बोल के मैंने ये पीडीएफ ऑलरेडी डाल दिया है। ठीक है सर, जीएसटीआर वन और GSTR three B twenty five rupees maximum late fee five thousand ही रहेगा, इसमें कोई चेंज नहीं है। ठीक है सर, ये पॉइंट क्लियर है। आ जाइए, तो अमेंडमेंट बेसिकली क्या हुआ, अमेंडमेंट ये जो पहले तीन पॉइंट थे, ये पहले तीन पॉइंट में अमेंडमेंट हुआ है। ठीक है सर, ये हो गया नंबर वन। नंबर टू, जहां अमेंडमेंट हुआ है वो कॉम्पोजिशन डीलर रिलेटेड है। देख लीजिए, अगर जीएसटीआर फोर, जीएसटीआर फोर कॉम्पोजिशन डीलर लगा रहा है, नील रिटर्न अगर है तो टेन रुपीज ही था, अदर देन नील था तो ट्वेंटी फाइव रुपीज पर डे था। ये जो फाइव थाउजेंड था उसको टू फिफ्टी एंड थाउजेंड रुपीज कर दिया है, दैट्स इट।
5000 जो था उसको 250 rupees under CGST, 250 under SGST and 1000 rupees under CGST and 1000 rupees under SGST कर दिया है। एनआरटीपी के लिए कोई चेंजेस नहीं हुआ है। जीएसटीआर 5 लगाता था, नील रिटर्न के लिए 10 रुपीज, अदर देन नील 25 था, 5000 5000 ही रहा है। इधर कोई चेंज नहीं है, मैंने सिर्फ लिख दिया है ताकि आपको याद रहे। आईएसडी जीएसटीआर 6 लगाता है, उसके लिए चाहे नील हो चाहे नॉर्मल रिटर्न हो, आईएसडी के लिए हमेशा 25 rupees per day up to maximum 5000 under CGST, 5000 under SGST रहेगा, इधर कोई चेंज नहीं है। ठीक है सर। टीडीएस डिडक्टेड जीएसटीआर 7 लगाता था, इधर चेंज है सर, क्या चेंज है? ये रुपीज 100 था, इसको 25 रुपीज कर दिया गया है। मैक्सिमम 5000 था, उसको रुपीज 1000 कर दिया गया है। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। ये एक अमेंडमेंट है, एक अमेंडमेंट, ये एक अमेंडमेंट है, और ये जो पहले तीन पॉइंट है ये अमेंडमेंट है। ठीक है सर, यहाँ जो लेट फी था उसको चेंज किया गया है, बेसिकली ये लेट फी और ये लेट फी को चेंज किया गया है। अब सुन लीजिए, टीसीएस कलेक्टर का कोई चेंज नहीं है, rupees hundred per day, maximum five thousand rupees. Annual return में कोई चेंज नहीं है, GSTR 9 rupees hundred per day, 0.25% of the turnover in state और यूनियन टेरिटरी। क्विकली बोल दीजिए, क्या ये पॉइंट क्लियर हो गया? ये पहले तीन पॉइंट का 5000 से रिड्यूस कर दिया है लेट फी को, ये दो पॉइंट में लेट फी को रिड्यूस किया है और ये एक पॉइंट में लेट फी को रिड्यूस किया है। यही अमेंडमेंट है, रिमेनिंग जैसे थे वैसे ही है, मैंने बस एक चार्ट बना के डाल दिया ताकि आपको लेट फी याद रखने में इजी रहे। Quickly give me heads up, क्या ये पॉइंट सबको क्लियर है? आगे बढ़ा जाए। यस सर, पॉइंट क्लियर है। डाउनलोड ये आपको करना है तो ramesh soni डॉट कॉम में जाइएगा और डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक है सर, लेट फी का चार्ट है, ramesh soni dot com, free resource, CA final May 22 folder. Done sir, point clear है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यही सेम चीज यहां पे लिखा हुआ है, जो तीन पॉइंट मैंने अमेंडमेंट का बोला वो तीन पॉइंट यहां पे लिखा हुआ है। ये क्या बोल रहे हैं देख लीजिए इधर, टैक्स नील आउटवर्ड सप्लाई, मतलब नील टैक्स अगर है, नील रिटर्न है, तो वही twenty five rupees, two fifty rupees, two fifty rupees, thousand rupees कर दिया है सर। वही सेम चीज यहाँ पे लिखा हुआ है, घर में पढ़ लीजिएगा, मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ा दिया। अब आ जाइए रिटर्न्स के चैप्टर में, QRMP scheme, quarterly return monthly payment scheme. ये स्कीम बहुत पहले आ चुका था, कुछ अमेंडमेंट नहीं है स्कीम में, क्विकली पढ़ लेते हैं। QRMP scheme, GSTR 1 तो गवर्नमेंट ने ऑलरेडी क्वार्टरली कर दिया था, लेकिन लोगों ने बोला कि सर मंथली रिटर्न को भी क्वार्टरली कर दीजिए। तो गवर्नमेंट ने बोला जो मंथली रिटर्न है उसमें तो टैक्स का पेमेंट आता है, उसको क्वार्टरली करेंगे तो कैसे चलेगा? तो लोगों ने बोला ठीक है सर, क्वार्टरली आप रिटर्न कर दीजिए, पेमेंट मंथली करा लीजिए। तो एक्चुअली लोगों ने नहीं बोला, गवर्नमेंट ने बोला सर रिटर्न तो हम क्वार्टरली कर देंगे लेकिन पेमेंट आपको मंथली करना पड़ेगा, इसलिए गवर्नमेंट ने इसका नाम रख दिया quarterly return monthly payment. Return आप क्वार्टरली लगाइए लेकिन पेमेंट आपको मंथली करना पड़ेगा। ठीक है सर, चलिए शुरू करते हैं। तो गवर्नमेंट ने बोला 1920 का आपका टर्नओवर देखा जाएगा। अगर आप हो registered person other than OIDR, OIDR eligible नहीं होते QRMP scheme के लिए, quarterly return monthly payment scheme के लिए OIDR eligible नहीं है। तो अगर आप हो एक रजिस्टर्ड पर्सन जिसका टर्नओवर ये 1920 में अप टू 5 करोड़ रुपीस है, मतलब अप टू 5 करोड़ वाले टर्नओवर वाले लोगों को ही quarterly return monthly payment scheme दिया गया, जिसमें बोला गया कि सर अगर 1920 में आपका turnover up to 5 crore rupees था तो सर क्यूआरएमपी का पहला क्वार्टर था जनवरी, जनवरी से लेके मार्च तक 2021, ये पहला क्वार्टर था। इन्होंने बोला अगर आपका टर्नओवर 1920 में पोर्टल ही कैलकुलेट करेगा बेस्ड ऑन योर रिटर्न, अगर आपका turnover up to 5 crore rupees है तो आप एलिजिबल हो गए क्यूआरएमपी स्कीम के लिए। क्यूआरएमपी मतलब quarterly return monthly payment scheme, ठीक है सर। अब इन्होंने क्या बोला था उस समय, क्योंकि ये पहला पहला क्वार्टर था, कि अगर आपका एग्रीगेट टर्नओवर 1920 में अप टू 5 करोड़ रुपीस है और आपने फर्निश किया GSTR 3B for the month of October, मतलब ये जो अक्टूबर 20 का रिटर्न था जीएसटीआर 3B, अगर आपने नवंबर तक लगा दिया है बाय थर्टीएथ नवंबर, तो shall be migrated और else you will not be migrated to QRMP, मतलब पोर्टल आपको ऑटोमेटिकली माइग्रेट कर देगा क्यूआरएमपी स्कीम में। They can opt for QRMP post filing GSTR 3B, मतलब अगर आपको पोर्टल ने ऑटो माइग्रेट नहीं किया क्यूआरएमपी स्कीम में, quarterly return monthly payment scheme में, तो आप रिटर्न लगाइए, उसके बाद आप ऑप्ट भी कर सकते हो, आप ऑप्ट भी कर सकते हो QRMP scheme. Sir auto migration जो किया गया था, इन्होंने बोला कि अगर आपका टर्नओवर अप टू 1.5 करोड़ है और आप जीएसटीआर 1, क्योंकि जीएसटीआर 1 क्वार्टरली फाइल करने का ऑप्शन क्यूआरएमपी स्कीम से पहले ही आ गया था, तो ये बोल रहा है अगर आपने जीएसटीआर 1 क्वार्टरली लगाया था तो आपको मंथली रिटर्न भी क्वार्टरली लगाने का ऑप्शन दिया जाएगा। बेसिकली आपका, आपको क्यूआरएमपी स्कीम में डाल दिया जाएगा। सर अगर आपका टर्नओवर अप टू 1.5 करोड़ था लेकिन आप जीएसटीआर 1 मंथली लगा रहे थे तो आपको क्यूआरएमपी स्कीम नहीं दिया जाएगा, आपको मंथली ऑप्शन में ही रखा जाएगा। ठीक है सर, आप ऑफ भी कर सकते हो। ठीक है सर, अगर turnover greater than 1.5 crore up to 5 crore था और आपने जीएसटीआर 1 मंथली ऑफ किया था, तो इन्होंने क्या किया था, इन्होंने आपको क्यूआरएमपी में शिफ्ट कर दिया था। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। अब सुनिए, अब आप जब एक बार क्यूआरएमपी स्कीम में आ गए सर, क्या ये क्यूआरएमपी स्कीम यहां पे बोल रहा है, क्या ये क्यूआरएमपी स्कीम, क्या ये क्यूआरएमपी स्कीम पैन वाइज है, जीएसटीएन वाइज है? तो गवर्नमेंट ने बोला क्यूआरएमपी स्कीम जो है वो जीएसटीएन वाइज मिलेगा। Option exercise 1 shall continue unless it is revise, मतलब आपका जो ये ऑप्शन है ये कंटिन्यू होते रहेगा, मतलब आप अगर एक बार क्यूआरएमपी में आ गए वो चलता ही रहेगा जब तक आप ऑप्ट आउट नहीं करते हो ऑफ द क्यूआरएमपी स्कीम। ठीक है सर, उसके बाद तो समझ लीजिए जनवरी मंथ में आप क्यूआरएमपी के लिए ऑप्ट किए, क्वार्टरली रिटर्न मंथली पेमेंट करोगे लेकिन रिटर्न क्वार्टरली लगाओगे सर। उसके बाद नेक्स्ट ईयर आया, अगर इस साल में आपका टर्नओवर, सुन लीजिए, ये पूरा साल में अगर आपका टर्नओवर 5 करोड़ एक्सीड नहीं किया तो नेक्स्ट ईयर भी आप क्यूआरएमपी स्कीम में एलिजिबल हो, नेक्स्ट ईयर आप क्यूआरएमपी में एलिजिबल हो, सेकेंड क्वार्टर आप क्यूआरएमपी में एलिजिबल हो, थर्ड ईयर थर्ड क्वार्टर में क्या हुआ समझ लीजिए, इस क्वार्टर में दो करोड़ का टर्नओवर था, इस क्वार्टर में दो करोड़ का टर्नओवर था, अक्टूबर में आपने पांच करोड़ का टर्नओवर क्रॉस कर दिया, तो इन्होंने बोला क्वार्टर थ्री में तो आप एलिजिबल रहोगे, लेकिन क्योंकि आपने इस क्वार्टर में क्रॉस कर दिया टर्नओवर को, क्वार्टर फोर में आप इनएलिजिबल हो जाओगे फॉर द क्यूआरएमपी स्कीम। ठीक है सर। सर अगर मेरे को क्यूआरएमपी स्कीम ऑप्ट करना है तो कैसे ऑप्ट करें? मतलब अगर मेरे को कोई भी मंथ में ऑप्ट करना है तो ये बोल रहे हैं फॉर एन एग्जाम्पल अप्रैल मई जून के लिए आपको क्यूआरएमपी स्कीम चाहिए, अप्रैल मई जून के लिए अगर आपको क्यूआरएमपी स्कीम चाहिए तो कैसे ऑप्ट करोगे? ये बोल रहे हैं जो प्रीवियस क्वार्टर था, एक बार समझ लीजिए अप्रैल मई जून के लिए हमको ऑप्ट करना है, तो उसके दो महीना पहले या एक बार वो क्वार्टर स्टार्ट होने के एक महीना बाद तक आप ऑप्ट कर सकते हो। मतलब फर्स्ट फरवरी से लेके आप ऑप्ट कर सकते हो अप टू थर्टीएथ ऑफ अप्रैल तक, अगर आपको क्यूआरएमपी स्कीम चाहिए इस क्वार्टर में। किस क्वार्टर में? अप्रैल से जून वाले क्वार्टर में। यस सर, पॉइंट क्लियर है। याद रखिएगा जब भी आपको क्यूआरएमपी के लिए ऑप्ट करना है, जिस क्वार्टर के लिए ऑप्ट करना है उसके दो महीना पहले या एक बार क्वार्टर स्टार्ट होने के एक महीना बाद तक आप क्यूआरएमपी स्कीम के लिए ऑप्ट कर सकते हो। ठीक है सर, क्वार्टरली हम जीएसटीआर वन, क्वार्टरली हम जीएसटीआर थ्री भी फाइल करेंगे अगर हम क्यूआरएमपी स्कीम में गए। लेकिन सर ये जो मंथली पेमेंट है वो कैसे करेंगे? तो गवर्नमेंट ने यहां पे बोल दिया कि प्रोसीजर पोस्ट ऑप्टिंग, मतलब एक बार आपने क्यूआरएमपी स्कीम ऑप्ट कर लिया तो ये बोल रहे हैं क्वार्टरली रिटर्न, लेकिन पेमेंट तो आपको मंथली करना है जब आप जीएसटीआर थ्री बी फाइल करोगे क्वार्टरली, लेकिन मंथली आपको पेमेंट तो करना है। तो लोगों ने पूछा कैसे करना है, तो गवर्नमेंट ने बोला बेटा एक काम कर, आपको अप्रैल मई एंड जून इनका पेमेंट करना है। पहले गवर्नमेंट ने पेमेंट का ड्यू डेट बताया, पेमेंट करना होगा ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल के लिए, ट्वेंटी फिफ्थ मई, मई के लिए ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जून, और जून के लिए जो भी पेमेंट है वो करना होगा बाय ट्वेंटी फोर्थ और ट्वेंटी सेकेंड जब आप जीएसटीआर थ्री बी फाइल कर रहे हो। सर ये दो डेट्स क्या है बाबा? कुछ स्टेट्स के लिए गवर्नमेंट ने ट्वेंटी सेकेंड का डेट दिया है, कुछ स्टेट्स के लिए जीएसटीआर थ्री बी। देखिए अगर आप नॉन क्यूआरएमपी पर्सन हो तो बीस तारीख की आपका ड्यू डेट है, लेकिन अगर आप क्यूआरएमपी जाओगे क्वार्टरली रिटर्न मंथली पेमेंट, तो आपका due date for GSTR three B कुछ स्टेट्स के लिए गवर्नमेंट ने ट्वेंटी, ट्वेंटी सेकेंड किया है, कुछ स्टेट्स के लिए ट्वेंटी फोर्थ किया है। सर ये ट्वेंटी है, ट्वेंटी सेकेंड, ट्वेंटी फोर्थ क्यों किया? क्योंकि पोर्टल इतना सारा प्रेशर एक साथ बीस तारीख को हैंडल नहीं कर पा रहा था, इसलिए गवर्नमेंट ने बोला नॉन क्यूआरएमपी पीपल के लिए बीस तारीख जीएसटीआर थ्री बी का ड्यू डेट रहेगा। अगर आप क्यूआरएमपी हो, कुछ स्टेट्स के लिए ट्वेंटी सेकेंड कर दिया, कुछ स्टेट्स के लिए ट्वेंटी फोर्थ कर दिया। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। अब सुनिए, जब भी आप मंथली पेमेंट कर रहे हो तो सर कैसे करेंगे मंथली पेमेंट? एक बात याद रखिएगा, आपको फाइंड आउट करना है अप्रैल मंथ में कितना पेमेंट करना है। गवर्नमेंट बोलता है अप्रैल से पहले, समझ लीजिए जो क्वार्टर था उसमें भी आप क्यूआरएमपी में थे, उसमें भी आप क्यूआरएमपी में थे और आपने अपना ई कैश लेजर यूज करते हुए एक लाख रुपए का पेमेंट किया था। तो ये बोल रहे हैं आप एक काम करना, अप्रैल मई और जून ये क्वार्टर के लिए जब आप पेमेंट करोगे, पिछले क्वार्टर में कितना ई कैश लेजर यूज करके पे किया था उसका 35% आप पे कर देना। सर 35% मतलब 35,000, उसके बाद इधर 35,000, उसके बाद गवर्नमेंट ने बोला जो भी डिफरेंशियल है उसको पे कर देना when you are filing your GSTR 3B। GSTR 3B file करोगे 22nd या 24th को, उस दिन एक्चुअल कैलकुलेशन कर लेना उस क्वार्टर का कितना होता है पेमेंट, पूरे क्वार्टर का कितना पेमेंट होता है वो आप जीएसटीआर 3B फाइल करने के समय output tax liability, input tax liability सारा कंसीडर करते हुए आप एक काम करना, डिफरेंशियल का पेमेंट कर देना। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। एक बात याद रखिएगा, अगर आपने यहां सिर्फ 35,000 पे किया, यहां सिर्फ 35,000 पे किया, मतलब लास्ट क्वार्टर का, लास्ट क्वार्टर में आपने क्यूआरएमपी में थे, क्वार्टरली जो रिटर्न आपने फाइल किया, जब जो पेमेंट किया total e cash ledger use करते हुए उसका 35%, 35% एंड डिफरेंशियल अभी पे कर रहे हो। अगर आप ये मेथड फॉलो कर रहे हो तो गवर्नमेंट बोल रहा है आपको कोई इंटरेस्ट का ऑब्लिगेशन नहीं आएगा, प्रोवाइडेड आपने सर 25th, 25th एंड 22nd और 24th को जो भी अमाउंट ड्यू था पे कर दिया। अगर ड्यू डेट पे पेमेंट नहीं किया तो ही इंटरेस्ट का ऑब्लिगेशन आएगा। देख लीजिए यहां पे आपने previous quarter January to March, for an example CGST 100 रुपए, एसजीएसटी 100 रुपए, आईजीएसटी 500 एंड सेस 50 रुपए पे किए थे। अब अप्रैल मई एंड जून वाले क्वार्टर में अप्रैल के लिए कितना पे करूं, मई के लिए कितना पे करूं, एंड जून में तो डिफरेंशियल पे करोगे, जून का जब रिटर्न फाइल करोगे, मतलब पूरे क्वार्टर का जब रिटर्न लगाओगे, तो ये बोल रहे हैं अप्रैल में कितना पे करोगे। सर बेटा कुछ नहीं, इसका 35%, 35%, 35% एंड 35% ये आपको अप्रैल में पे करना है। सेम अमाउंट आपको मई में पे करना है। जून मंथ का जब बेसिकली आप जीएसटीआर 3B फाइल करोगे तब डिफरेंशियल कैलकुलेट करते हुए पे कर देना। अगर ड्यू डेट्स पे पेमेंट नहीं किया, ड्यू डेट्स मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, तो ही इंटरेस्ट का ऑब्लिगेशन आएगा। ठीक है सर। सर समझ लीजिए मैं पेमेंट कर रहा हूं अप्रैल मई एंड जून का, अप्रैल मई एंड जून, अप्रैल का पे करना है, मई का पे करना है, लेकिन मैं जो पिछला क्वार्टर था, पिछला क्वार्टर था उसमें क्यूआरएमपी में नहीं था, तो बोल रहा है एक काम कीजिए आप पिछला मंथ देखिए सर, पिछले मंथ में जो भी आपने payment through your e cash ledger किया था, समझ लीजिए आपने पिछले मंथ में आप क्यूआरएमपी में नहीं थे, तो आपने मार्च मंथ में समझ लीजिए 1 लाख रुपए का पेमेंट किया था। ये बोल रहे हैं सर कुछ नहीं है, आप एक काम कीजिए मार्च मंथ में समझ लीजिए मैंने सिर्फ 50,000 का पेमेंट किया था, तो ये बोल रहे हैं आप सर अब पिछली बार क्यूआरएमपी में नहीं थे, आप नए नए क्यूआरएमपी में आ रहे हो, 100% पे कर दीजिए 50,000, यहां भी 50,000, और बैलेंस आपको पे करना है जब आप फाइल कर रहे हो अपना GSTR 3B, जो भी डिफरेंशियल है कैलकुलेशन करते हुए पे कर देना। देखिए यहां एक एग्जांपल दिया है 50 50 50। आपने मार्च मंथ में कितना पे किया था, 50 50 80 और 0। तो ये बोल रहे हैं अप्रैल में कितना पे करोगे, अब क्यूआरएमपी में पेमेंट करना है तो सर 100% इस अमाउंट का अप्रैल में पे करना, सेम अमाउंट मई में पे करना, और जून का मतलब अप्रैल का मई में पे करना, मई का जून में पे करना, जून का जब जुलाई में पेमेंट करने जाओगे तो पूरा कैलकुलेशन करते हुए अप्रैल मई जून का कैलकुलेशन करते हुए डिफरेंशियल का payment in the month of July twenty second या ट्वेंटी फोर्थ को पे कर देना। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। मैंने बोला सर ये क्या 35% ऑफ द प्रीवियस क्वार्टर का पेमेंट, सर प्रीवियस मंथ का 100% का पेमेंट, ये सब नहीं चाहिए, मैं कैलकुलेशन करूंगा और पेमेंट करूंगा। उसको बोलते हैं सेल्फ असेसमेंट मेथड। उसको गवर्नमेंट ने बोला एक्चुअल टैक्स लायबिलिटी आप पे कर लो, खुद कैलकुलेट कर लो कितना आपका एक्चुअल आउटपुट टैक्स लायबिलिटी है, कितना इनपुट टैक्स क्रेडिट है, कितना पेमेंट करना है कर लो। हर महीना मतलब कैलकुलेट करो, पे कर दो। और यहां पे एक्चुअल टैक्स लायबिलिटी जो भी है, मतलब एक्चुअल एक्चुअल एक्चुअल, क्योंकि आप बोल रहे हो आपको ये 35% 35% डिफरेंशियल, 100% 100% डिफरेंशियल ये नहीं चाहिए। गवर्नमेंट बोल रहा है एक्चुअल टैक्स लायबिलिटी भी पे कर सकते हो। हर महीने का जो लायबिलिटी है कैलकुलेट करो, पे करो, कैलकुलेट करो, पे करो, कैलकुलेट करो, पे करो। ठीक है सर, लेकिन यहां ध्यान रखिएगा अगर शॉर्ट कैलकुलेशन या शॉर्ट पेमेंट किया है तो इंटरेस्ट का ऑब्लिगेशन आ जाएगा। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आ जाइए ऊपर। अब सुनिए, मैंने आपको क्यूआरएमपी स्कीम के बारे में बताया। ठीक है सर, आपने बोला कि सर क्यूआरएमपी में बेसिकली क्या होगा, एक जो सप्लायर होगा, ये सप्लायर क्या फाइल करेगा, जीएसटीआर 1, और ये जाएगा। जनरली क्या होता है, अगर आप रिसिपिएंट हो, सप्लायर फाइल करता है जीएसटीआर 1, वो आपके जीएसटीआर 2A में आता है और उसका क्रेडिट आप लेते हो। यस सर, सर सप्लायर समझ लीजिए अप्रैल मंथ के लिए जीएसटीआर 1 फाइल किया, वो मेरे पास आ गया, समझ लीजिए उसमें 60 इनवॉइसेस 6 लाख रुपए का क्रेडिट था, मेरे को क्रेडिट मिल गया। मई मंथ में सप्लायर ने जीएसटीआर 1 लगाया, वो मेरे जीएसटीआर 2A में आया और मैंने क्रेडिट ले लिया। सर अप्रैल अप्रैल मई जून, जून मंथ में सर अप्रैल मंथ का उसने लगाया नेक्स्ट मंथ में, मई मंथ का उसने लगाया उसके नेक्स्ट मंथ में, जून मंथ का उसने लगाया जुलाई में जीएसटीआर 1, और वो मेरे जीएसटीआर 2A में आ गया। ठीक है, और मैंने क्रेडिट ले लिया। अब सुनिए मेरा बात, अब यहां क्या हुआ सर, ये बंदा निकला क्यूआरएमपी स्कीम वाला, तो ये तो जीएसटीआर 1 क्वार्टरली फाइल नहीं करेगा, मंथली फाइल नहीं करेगा, ये तो जीएसटीआर 1 क्वार्टरली लगाएगा। तो सर मेरे को जीएसटीआर 2A में कुछ नहीं आया, तो सर मेरे को तो क्रेडिट चाहिए बीइंग द रेसिपिएंट। तो गवर्नमेंट ने बोला रमेश अगर तेरे को क्रेडिट चाहिए तो एक काम कर, जो बायर है, जो सप्लायर, सॉरी, जो सप्लायर है वो जीएसटीआर 1 नहीं लगा रहा, लेकिन हमने सप्लायर को एक ऑप्शन दिया है कि आप इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी में अपना डिटेल्स डाल दीजिए, इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी में, ताकि फ्रंट पार्टी को जीएसटीआर 2A में उसका क्रेडिट रिफ्लेक्ट होने लग जाए। ये गवर्नमेंट ने और एक सोल्यूशन दिया। गवर्नमेंट ने बोला अगर सप्लायर वो बंदा है जो क्यूआरएमपी स्कीम में है तो सर वो जीएसटीआर 1 तो नहीं लगाएगा पहले मंथ के लिए, लेकिन उसको इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी का ऑप्शन दे दिया गया है ताकि रिसिपिएंट को क्रेडिट मिल जाए इन देयर जीएसटीआर 2A में वो अमाउंट रिफ्लेक्ट होने लग जाए। सेकेंड मंथ जीएसटीआर 1 फाइल नहीं करेगा, इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी करेगा, उसमें डिटेल्स डिस्क्लोज करेगा और वो आपके जीएसटीआर 2A में आ जाएगा। लास्ट में तो वो जब क्वार्टर खत्म होगा जीएसटीआर 1 लगाएगा और वो आपके जीएसटीआर 2A में डिटेल्स रिफ्लेक्ट होने लग जाएंगे। ये सेम चीज मैंने यहां लिख दिया कि सर अगर आपका सप्लायर, देखिए अगर आपका सप्लायर नॉन क्यूआरएमपी है, नॉन क्यूआरएमपी मतलब सर आ, सुन लीजिए, यहां पे जीएसटीआर 1 के लिए मैंने लिखा ये, लेकिन ये समझाने से पहले मैं ये समझाता हूं आपको, सुनिए सर। अगर आपने नॉन क्यूआरएमपी मतलब आप क्यूआरएमपी स्कीम के लिए ऑप्ट नहीं किया है, सप्लायर ने क्यूआरएमपी स्कीम के लिए ऑप्ट ही नहीं किया है, मतलब एक नॉर्मल सप्लायर है, वो जीएसटीआर 1 लगाएगा मंथली, वो आपको इलेवेंथ में आपके जीएसटीआर 2A में आ जाएगा। जीएसटीआर 2A से ऑटो पॉपुलेट करके पोर्टल क्या करेगा, फोर्टीन्थ को जीएसटीआर 2B बना देगा। मतलब यहीं से फोर्टीन्थ को जो भी जीएसटीआर 2A में क्रेडिट रिफ्लेक्ट हो रहा है एज ऑन फोर्टीन्थ, मतलब थर्टीन नाइट को जब फोर्टीन स्टार्ट होगा, वो क्या करेंगे, पोर्टल एक इसका एक फोटो लेके यहां पे आपको जीएसटीआर 2B में दिखा देगा कि सर फोर्टीन्थ को आपका कितना क्रेडिट अवेलेबल था, यही क्रेडिट आप एलिजिबल होते हो। तो बेसिकली जीएसटीआर 2B में जो भी क्रेडिट रिफ्लेक्ट होगा वो आप ले सकते हो। सर इनके लिए तो बेसिकली ये क्या करेंगे, जीएसटीआर 1 में आउटवर्ड सप्लाई दिखाएंगे, invoice debit note credit note आपके जीएसटीआर 2A में आएगा, पोर्टल वो जीएसटीआर 2A से जीएसटीआर 2B बना देगा और जीएसटीआर 2B के बेसिस पे आप क्रेडिट ले लो। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। सर अगर पर्सन नॉन क्यूआरएमपी है तो जीएसटीआर 3B कैसे फाइल करेगा बाबा? जीएसटीआर 3B का ड्यू डेट सेम रहेगा, एक मंथ का GSTR 3B by next month twenty जाएगा। उसके बाद आता है अगर सप्लायर क्यूआरएमपी स्कीम में quarterly return monthly payment scheme, तो सर ये किसको एलिजिबल है, जिसका एग्रीगेट टर्नओवर लास्ट ईयर में अप टू 5 करोड़ रुपीस था, इनको GSTR 3B quarterly by twenty second और ट्वेंटी फोर्थ फाइल करना है। सर जीएसटीआर 1 तो पहला महीना जाएगा नहीं, तो पहले महीने में इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी कर सकते हैं, सेकंड मंथ के लिए भी इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी, लास्ट में जीएसटीआर 1 फाइल करेंगे। अब सुन लीजिए ये कब तक करना है, बाय थर्टीन अप्रैल मंथ का by thirteen of next month, May month का by thirteen of next month invoice furnishing facility में डिटेल्स डिस्क्लोज करना है, और ये थर्टींथ ऑफ जुलाई। सर सुनिए, इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी में सिर्फ बी टू बी इनवॉइसेस का डिटेल जाता है, तो सर आप बी टू बी इनवॉइसेस का डिटेल डालिए, बी टू बी इनवॉइसेस का डिटेल डालिए, Up to maximum of 50 lakh rupees आप डिटेल डालिए। उसके बाद जून मंथ का जब लगाओगे तो B to B of the month of June भी डालिए और अप्रैल एंड मई का जो भी बी टू सी रह गया था वो भी डाल दीजिए। अप्रैल मई प्लस जून मंथ का जो भी बी टू सी था वो भी डिटेल डाल दीजिए। बेसिकली जो भी पेंडिंग इनवॉइसेस है सारा डिटेल डाल के आप फर्निश करोगे जीएसटीआर 1 और अब ये चला जाएगा जीएसटीआर 2A में फ्रंट पार्टी को और पोर्टल ऑटोमेटिकली जीएसटीआर 2B उस फ्रंट पार्टी के लिए जनरेट कर देगा। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। सर जीएसटीआर 1, जीएसटीआर 2A में क्या क्या डिटेल्स आते हैं देखिए। नॉर्मल रजिस्टर्ड पर्सन जीएसटीआर 1 लगाता है। अगर normal registered person under QRMP scheme है तो इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी करेगा। अगर नॉर्मल पर्सन नहीं है, एनआरटीपी है तो जीएसटीआर 5 करेगा, फाइल करेगा। आईएसडी जीएसटीआर 6 फाइल करेगा। TDS TCS collector GSTR 7 GSTR 8 file करेगा। इंपोर्टेशन ऑफ गुड्स अगर आपने आउटसाइड इंडिया से किया है या डोमेस्टिक टैरिफ एरिया को सप्लाई किया गया है 22 एसईजेड, तो सर ये सारा डिटेल्स हमेशा याद रखिएगा जीएसटीआर 2A में रिफ्लेक्ट होता है। ठीक है सर। अब पोर्टल क्या करता है देखिए, जीएसटीआर 1 का ड्यू डेट होता है, जीएसटीआर 1 का ड्यू डेट होता है 11, इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी का ड्यू डेट होता है 13। जिस दिन 13 का मिडनाइट होगा तब तक जो डिटेल सारे यहां तक यहां फर्निश हो चुके हैं, मतलब जीएसटीआर 1 11 को लोगों ने फाइल कर दिया सप्लायर ने, इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी जिसको करना था उसने 13 तक कर दिया। 13 मिडनाइट को बेसिकली 14 जब होगा तो पोर्टल क्या करेगा, ऑटोमेटिकली बना देगा जीएसटीआर 2B। जीएसटीआर 2B में 14 को आपके पास कितना क्रेडिट था वो रिफ्लेक्ट होगा, वो क्रेडिट आप अपने जीएसटीआर 3B में लीजिए और आगे बढ़िए। यही बोला गया यहाँ पे कि ऑटो ड्राफ्ट कर देगा जीएसटीआर 2B। जीएसटीआर 2B में जो भी आपका जीएसटीआर 1 में उन्होंने फर्निश किया वो आ जाएगा, GSTR 5, GSTR 6, invoice furnishing facility का इनवॉइस का डिटेल आ जाएगा, और जो भी आपने आईजीएसटी पे किया इंपोर्टेशन ऑफ गुड्स पे या डोमेस्टिक टैरिफ एरिया, जब एसईजेड से डोमेस्टिक टैरिफ एरिया में सप्लाई हुआ जिसपे जो भी आईजीएसटी पे हुआ उसका सारा डिटेल्स यहाँ पे जीएसटीआर 2B में आ जाएगा। जीएसटीआर 2B में जो भी डिटेल्स है वो ही बेसिकली आपका इनपुट टैक्स क्रेडिट है जो आपको लेना है। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। मतलब सर 100% plus 5% for the invoices which is not furnished, जो इनवॉइसेस फर्निश नहीं हुए हैं उसके लिए भी आप एडिशनल 5% ले सकते हो। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। राइट साइड आ जाइए। अब क्या हो रहा था, अब गवर्नमेंट ने देखा कि लोग फर्निश कर रहे हैं जीएसटीआर 1 और जीएसटीआर 1 में दिखा रहे हैं 10 करोड़ का सेल, 1 करोड़ रुपए का क्रेडिट पास ऑन कर दिया, जीएसटीआर 2A में लोगों को क्रेडिट मिल रहा है। इन बंदों ने क्या किया, जो सप्लायर जीएसटीआर 1 फाइल कर रहे थे वो जीएसटीआर 3B जब फाइल कर रहे हैं ना, जीएसटीआर थ्री बी फाइल ही नहीं कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि क्रेडिट तो पास ऑन कर दिया। ये है फेक सप्लायर्स। गवर्नमेंट ने बोला अगर आपने अगर आपने जीएसटीआर थ्री बी वगैरह फाइल नहीं किया तो हम आपका जीएसटीआर वन ब्लॉक कर देंगे। तो कौन से कौन से केसेस है जब आपका जीएसटीआर वन या इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी गवर्नमेंट बंद कर सकती है, ये बोला गया यहाँ पे। Cases when registered person is debarred from furnishing details in GSTR one और invoice furnishing facility. Registered person will not be allowed to furnish details in GSTR one. आपका जीएसटीआर वन को ब्लॉक कर देंगे अगर GSTR three B is not furnished for preceding two month. कब? दो प्रीसीडिंग दो महीने का आपने जीएसटीआर थ्री बी फर्निश नहीं किया, मतलब आपने टैक्स का पेमेंट नहीं किया, तो बेटा आपका जीएसटीआर वन ब्लॉक कर देंगे। नेक्स्ट, रजिस्टर्ड पर्सन अगर टर्नओवर अप टू फाइव करोड़ है और आपने क्यूआरएमपी स्कीम लिया है तो सर उस केस में बोला गया है कि आपको जीएसटीआर वन और इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी दोनों ब्लॉक कर दिया जाएगा अगर आपने GSTR three B preceding tax period का फाइल नहीं किया, मतलब प्रीसीडिंग क्वार्टर का आपने जीएसटीआर थ्री बी अगर फाइल नहीं किया है तो नेक्स्ट क्वार्टर के लिए आप invoice furnishing facility plus GSTR one कुछ भी यूज नहीं कर पाओगे। नेक्स्ट सर, अगर आप एक ऐसे बंदे हो रजिस्टर्ड पर्सन जो restricted from using e credit ledger to discharge his liability towards tax greater than 99% under rule number 86B, अगर आप ऐसे एक पर्सन हो जिसको ब्लॉक किया गया था from using 100% of the credit, basically rule number 86B में आपको बोला गया था एक परसेंट तो कैश में पे ही करना है, उन पर्सन के लिए बोला गया है आपको भी अलाउ नहीं किया जाएगा डिटेल्स इन जीएसटीआर वन और इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी अगर आपने GSTR three B for preceding tax period, PTP preceding tax period का जीएसटीआर थ्री बी नहीं लगाया तो बेटा गए, अब आपको इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी या जीएसटीआर वन अलाउ नहीं किया जाएगा। ध्यान रखिएगा, एग्जाम में पूछ सकते हैं कब कब एक पर्सन को जीएसटीआर वन और जीएसटीआर थ्री बी फर्निश नहीं करने दिया जाएगा। रूल नंबर 67 ए भी आता है यहाँ पे। रूल नंबर 67 ए क्या बोलता है? रूल नंबर 67 ए सिंपल सा रूल है, बोलता है अगर आप नील रिटर्न फाइल कर रहे हो तो nil return by SMS भी फाइल कर सकते हो। Rule number 67 A, nil GSTR three B, GSTR one, CMP zero eight can be furnished to through SMS using registered mobile number and the same shall be verified through OTP के थ्रू वेरिफिकेशन किया जाएगा। सेक्शन नंबर 46 क्या बोलता है? सेक्शन नंबर 46 बोलता है अगर आपने रिटर्न नहीं लगाया तो आपको एक नोटिस दिया जाएगा इन जीएसटीआर थ्री ए कि आप रिटर्न 15 दिन में फर्निश कर दो। अगर आपने 15 दिन में रिटर्न फर्निश नहीं किया नोटिस आने के बावजूद भी, तो आप पे करा जाएगा बेस्ट जजमेंट असेसमेंट। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। यहां हमारा चैप्टर ऑफ रिटर्न्स खत्म होता है। सुन लीजिए फटाफट, मैंने रिटर्न्स में आपको बोला कि आउटवर्ड सप्लाईज का जो डिटेल जाएगा वो सेक्शन नंबर 37 में जाएगा, आउटवर्ड सप्लाई। 38 जो होता है वो इनवर्ड सप्लाईज के डिटेल्स के बारे में बात करता है। जीएसटीआर टू जो अभी जा ही नहीं रहा है।
39 बात करता है मंथली रिटर्न के बारे में, जीएसटीआर 3B, जीएसटीआर 4। अब जीएसटीआर 4 को एनुअल कर दिया गया है, ठीक है, जीएसटीआर 5, जीएसटीआर 6 वगैरह के बारे में। उसके बाद आता है 40, 40 बात करता है फर्स्ट रिटर्न के बारे में। 41 आता है, 41 प्रोविजनल आईटीसी के बारे में बात करता है। यस सर, 42 एंड 43 आपके लिए एप्लीकेबल नहीं है। रिटर्न्स में आएगा 44, 44 बात करता है एनुअल रिटर्न के बारे में, जिसमें अमेंडमेंट है, मैंने आपको बता दिया है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद आता है 45 final return, final return 45, annual return 44। 46 किसके बारे में बात करता है? 46 बात करता है अगर आपने रिटर्न नहीं लगाया तो नॉन सबमिशन के केस में जीएसटीआर 3A में आपको नोटिस दिया जाएगा। 47 लेट फी के बारे में बात करता है, लेट फी में अमेंडमेंट है, मैंने आपको बता दिया है। अब आ जाइए 48 सेक्शन है, 48 बात करता है जीएसटी प्रैक्टिशनर के बारे में, वो हम पढ़ेंगे in the next chart. Quickly बताइए क्या यहां तक सब पॉइंट क्लियर है? आगे बढ़ा जाए। यहां हमारा रिटर्न्स का चैप्टर का डिस्कशन खत्म होता है, जहां हमने जहां हमने क्यूआरएमपी स्कीम को भी समझ लिया। यहां मेरा discussion with respect to return chapter close होता है।